अपरम पार तेरी माया, तू के कर दे कछन में, और मन की सक्छी बनती को न्या, और जो मान सिके मने में अपरम पार तेरी माया, तू के कर दे कछन में मन की सक्छी बनती को न्या, और जो मान सिके मने में सजनों, बताया कि अपरम पार तेरी माया, तू के कर दे कछन में और मन की सक्छी बनती को न्या, जो मान सिके मन में सजनों बताया क्या है कि रावन, रावन था, भीबान के कारण टूब गया, उसमें ग्यान तो बहुत था लेकिन यदि वो उसे गमंड में करता, तो आज के दिन वो देव के समक्ष पुझता, देव के साथ से पुझता, वो ऐसा बड़ा विद्वान हुआ है, और क्या बताया जागलिकडी की माद्यम से, हाँ उच्छोने जल में काई अगनी में दुआ, इसने भी हटाऊ में और साथ ओ माबाप ते पहले मरे ना बेटा और यो भी घस्ट मिटाऊ में आप ते पहले मरे ना बेटा यो भी घस्ट मिटाऊ में जुक कहते जम कहते मुर्चा आगी भैरा कि आप मण की सती, मणती गोना, जो मान सुके मने मैं बनती सर्थी बनती गोन्या जो मान सुके मने वे कि अंबर में पैडी लगा दूंगा की आश्मान में फैडी लगा दूंगा और जितना जल स्वर्थी कहते मुर्च आगी और फिर लागी आग बतन में और मनी की सोची बन तीको ने जो मानस की मन में और आगली गडी में चलो मा बारत मन में सोची दुरियो दन्ने बवन में आगलागाई बवन में और बवन के अंदरी बेज दिये पहंडव और कुन तीमाई करी तलास फिर उया तास एक गुपती मोरी पाई और छेजीव सजनों छेजीव वहां मरी थे जलके जन दुनिया देखने आई करी पारी पसाई रलोको फेर तिन शाचिडगी मन में पन की सची पणती गोना दो मान संके मने में पन की सची पन की गोना दो मान संके मने में क्या दो में संके में आप दो में आप दो क्या मादा दो क्या वादा जिया सजनों माभारत की बात है जब कोरों में स्रेष्ट दुर्योंधन ने पाड़ों को नहीं हरा जा रहा था तो उसने एक पूरोचन नामक मंतरी शेक लाग्षागरे का निर्मान कराया सजनों लाग का घर उस लाग के घर में ऐसे पतार्थ मिलाए गए थे जो अगनी को बहुत ही जल्दी पकड़ते थे गुफा बहुत ही अंधेरे वाली थी उसने अरजुन को उसके अंदर अरजुन समयत पांच पांड़ों के साथ गुंदी माता को उसके अंदर भेज दिया उ से एके गुफा निकार दिया और वहां से बाहर निकल गए और उसके मन की सच ने यह रागली कड़ी में क्या बता जिया बता जिया हो ला दसरतन में करिल्यूमन का चाया तुरा मचंदर ने राज तिलक तिरा ओज्या बागे सवाया चरत बर्त की मताने फिर महला बीच बुलाया चोदा सालिका चोदा सालिका अधिया धी सोटा भेर खोटा मजने सुनाया चोड़ा साल काया तीरा दिशोटा है धेत्रा वदिन शुनाया निचे काद में निचे रगया है रे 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 निचे काद में निचे रगया है पर काच जट्या का गण मैं पर किसा जी पढ़ती बन्या थो मान से बने मैं सजनों बताया जी दसरत की जब वर्द अवस्ता आ जाती है तो अवे ध्यवसी से पूछ कर कहता है कि जेश्ट पुते राम को क्यों ना राजा बना दू उसके विमनी की सोची नहीं हुई क्योंकि जो उसकी राणी थी के कई उसको वचन मांगने थे वे दो वचने उसे युद के समय मांगने थे नेकिन उन्हें कहा कि मुझे समय अने पर वे वचन मांगोगी उसी दात मंत्रा द्वारा बढ़काने पर उसने भवन की अंदर बुला करके और उसे दो बचन मांग लिए कि चोदा साल का मनवास और भरत को राजगती उसे यह सुन करें दसरत का नीचे का दा मनीचे रागया उपर का जडिया कि गनन मैं मन की जो ची बनिटी को ना जो मानस के मन में और दाता सूर्य की वी लख्षी लख्मी चंद्रे इस यंदी में क्या बता दिया और ये कड़ी तो एक तरफ और तीन कड़ी एक तरफ है इसमें बताया कि मनुषे को कैसे करम करने चाहिए जो मनुषे इसे ऐसे करम करेगा तो भाव शाकर्षे पार हो जाएगा और क्या बता दिया बदा ओरी बुखे ने दो रोटी चाहिए प्यासे ने पानी चाहिए उच नीच की बता में सदा परखरी बाने चाहिए और बुले बटिके मानस ने सदा राह बता हानी चाहिए खुजरों यदि लाइन अच्छी लगे दो तालियों का शिरवाच होंगा और ये बाप और बेटा सुने बैठ इसी र सबा में गारी चाहिए पापल बेटा सुने बेठ इस नपापल गारी चाहिए कह लखमी चांदे था मैं इबतो सुने रो कह लखमी चांदे इबतो सुने रो अडला को हजीब बन की सब्ची बनती को ना जे माल से के मने में वेर मन की स्रप्ची बनती को ना, जो मान सिके मने